हैल्लो दोस्तों, मैं नीतीश, हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों को स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज की video में मैं आप लोगों को miter के बारे में दिखाऊंगा, जैसे कि 16 Center Line और 24 Center Line में अगर miter आपको कटना है तो किस प्रकार से आप उस फार्मूला का यूज कर सकते हैं और डिग्री का यूज करके आप miter बना सकते हैं। दोस्तों, एक दोस्त ने मेरा वो हमसे क्वेश्चन किया था, इसीलिए आप लोगों को भी सोचे कि ये जानकारी शेयर कर देते हैं। दोस्तों दोस्तों जो miter हम लोग बनाने वाले हैं वो डाया है उसका इक्कीस सौ, one two one double zero, इक्कीस सौ डाया है और डिग्री 90 डिग्री है दोस्तों। और Center Line में उन्होंने क्वेश्चन पूछा था 16 सेंटर और 24 Center Line दोनों का चाहिए दोस्तों। और 5 cut में है और 6 पीस निकलेगा। देखिए 5 cut में है और 6 पीस निकलेगा दोस्तों, यानी 4 पीस आपका मिडिल पीस हो जाएगा और 2 पीस साइड पीस हो जाएगा। दोस्तों फार्मूला हम लोग, ये सबसे सटीक अच्छा आसान फार्मूला है दोस्तों। एक कटबैक बराबर tan bracket degree divide bracket N into two bracket double bracket into O D बटा टू कर देंगे दोस्तों। ये डी है, डी के मतलब देखिए यहाँ पर लिख के रखे हुए हैं, डी के मतलब रिक्वायर्ड elbow डिग्री, मतलब कितना डिग्री में आपको बनाना है वहाँ पे, यहाँ पे आपको इनपुट कर देना है दोस्तों। और एन का मतलब देख सकते हैं नंबर ऑफ cut, मतलब कितना cut में आप बनाने वाले हैं। तो मैं 5 cut में बनाने वाला है दोस्तों, तो यहाँ पे 5 in O D, O D outside dia of pipe दोस्तों हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं टेन ब्रैकेट 90 डिग्री, क्योंकि 90 डिग्री में बनाया, 90 degree divide number, number of cut, कितना cut में, तो 5 cut में बनाने वाले दोस्तों। तो ब्रैकेट 5 लिख दिए, इंटू 2 कर दिए। ये फार्मूला में 2 है, ये हर एक जगह रहेगा, ये हटेगा नहीं। ब्रैकेट डबल ब्रैकेट लगा के इंटू इक्कीस सौ डाया है, देख सकते हैं टू वन डबल जीरो इक्कीस सौ डाया है, तो इंटू गुना कर दिए, इक्कीस सौ लिख दिए दोस्तों, बटा 2 यहाँ पे कर दिए, यहाँ पे कर दिए। और इसके बाद इसको गुना करेंगे दोस्तों, जैसे कि करके आपको दिखाते हैं दोस्तों। इसको हम गुना करके दिखाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, टेन दबाएंगे, टेन, उसके बाद ब्रैकेट है तो ब्रैकेट लगा देंगे दोस्तों। उसका 90 डिग्री है तो 90 डिग्री लिख देंगे। उसके बाद देख सकते हैं भागा के चिन्ह है तो भागा कर देंगे। उसके बाद ब्रैकेट, फिर ब्रैकेट लगा देंगे दोस्तों। फा-, 5 है तो यहाँ पे 5 लिख देंगे, और यहाँ पे इंटू है यानी गुना है तो 2 गुना 2 कर देंगे, देख सकते हैं। उसका डबल ब्रैकेट है, यहाँ पे डबल ब्रैकेट कर देंगे दोस्तों। और यहाँ पे इंटू गुना गुना इक्कीस सौ है, टू वन डबल जीरो और बराबर कर देंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों Three three two zero two six आ रहा है, सिक्स जीरो आ रहा है, three double three two point six zero, यानी इसको आप थर्टी थ्री भी तीन सौ तैंतीस भी मान सकते हैं दोस्तों। ये बटा टू है तो बटा टू कर देंगे यहाँ पे, जैसे कि यहाँ भागा कर देंगे दो और यहाँ बराबर कर देंगे तो देख सकते हैं मेरा आंसर आ गया एक सौ छियासठ, वन सिक्सटी सिक्स आ गया है दोस्तों। देख सकते हैं वन सिक्सटी सिक्स, यहाँ पॉइंट थ्री जीरो है तो थ्री जीरो नहीं भी लिखेंगे तो काम चलेगा दोस्तों, वन सिक्सटी सिक्स भी लिख सकते हैं। ये मेरा कटबैक आ गया दोस्तों। अब हमको कटबैक तो निकल गया मेरा, अब हमको इसमें दोस्तों मिडिल पीस देख सकते हैं यहाँ पे, ये मेरा चार पीस मिडिल पीस निकालना है, एक दो तीन चार और दो पीस साइड पीस लगाना है। ये दोस्तों इसका लेंथ हम पाइप में कैसे मार्किंग करेंगे, मिडिल पीस मेरा कितना होगा और साइड पीस कितना होगा दोस्तों, इसके लिए आप लोगों को बतला देते हैं दोस्तों। ये मेरा कटबैक हो गया। अगर मिडिल पीस निकालना है, अगर elbow हम देख, हमको तय करना लॉन्ग रेड, रेडियस का elbow बनाना है, शॉर्ट स्टैंडर्ड रेडियस के elbow बनाना है या शॉर्ट रेडियस के elbow बनाना है दोस्तों। लॉन्ग रेडियस का अगर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे हम जो भी cut back आएगा उसमें एट से गुना करेंगे और स्टैंडर्ड का बनाएंगे तो सिक्स से गुना करेंगे और शॉर्ट को बनाएंगे तो फोर से गुना करेंगे दोस्तों। तो हम तो स्टैंडर्ड का बनाने वाले हैं दोस्तों, तो इसके लिए हम लोग cut back मेरा वन सिक्सटी सिक्स आया, वन सिक्सटी सिक्स इंटू देख सकते हैं सिक्स किए हैं तो बराबर मेरा नाइन नाइन एट आ गया, नौ सौ अंठानवे आ गया दोस्तों। ये मेरा मिडिल पीस हो गया दोस्तों। अब हमको साइड पीस निकालना है दोस्तों, तो आप लोग जानते हैं मिडिल पीस का जो भी होता है वो हाफ होता है साइड पीस, तो हमको मिडिल पीस नौ सौ अंठानवे आया, nine nine eight divide two कर दिए दोस्तों, हाफ कर दिए, तो ये मेरा देख सकते हैं फोर नाइन्टी नाइन दोस्तों आ गया, ये मेरा साइड पीस हो गया। जैसे सपोज दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे जब भी हम पाँच cut में बनाएंगे दोस्तों तो मेरा पीस छः निकलेगा, जैसे कि एक दो तीन चार, ये मेरा पाँच, देख सकते हैं पाँच cut है, यहाँ पर लिख देता हूँ एक, मेरा एक हो गया एक cut, दो, ये मेरा थ्री हो गया, फोर हो गया, ये फाइव हो गया दोस्तों। ये मेरा cut हो गया एक दो तीन चार पाँच। और दोस्तों पीस देखिए यहाँ छः पीस निकलेगा, जब पाँच cut में बनाएंगे तो छः पीस निकलेगा, दो साइड पीस और चार मिडिल पीस, एक दो तीन चार पाँच छः। दो सकते देख सकते हैं दोस्तों ये मेरे मिडिल पीस हो गया, ये मेरा चार साइड पीस, दो साइड पीस हो गया, चार मिडिल पीस हो गया दोस्तों। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिख भी दिए हैं दोस्तों, यहाँ पे ये इस पाइप हो गया और यहाँ पे साइड पीस देख सकते हैं फोर नाइन्टी नाइन आया, तो ये मेरा यहाँ से मार्किंग करेंगे यहाँ फोर नाइन्टी नाइन दोस्तों। उसके बाद मिडिल पीस मार्किंग करेंगे यहाँ से यहाँ तक नाइन नाइन एट, नौ सौ अंठानवे मार्किंग करेंगे। फिर यहाँ से नौ सौ अंठानवे यहाँ मार्किंग करेंगे, फिर यहाँ से नौ सौ अंठानवे मार्किंग करेंगे दोस्तों। फिर यहाँ से देख सकते हैं नौ सौ अंठानवे मार्किंग करेंगे और फिर मेरा साइड पीस मार्किंग कर देंगे चार सौ निन्यानवे दोस्तों। देख सकते हैं फोर double नाइन यहाँ पे मार्किंग कर देंगे दोस्तों। ये मेरा हो गया, समझ आप लोग समझ गए होंगे। और कट बैक देख सकते हैं जो मेरा कट बैक लिख रहा था वन double सिक्स, तो यहाँ पे ये मार्किंग सेम इसी तरह होगा। ये pipe पे देख सकते हैं ये मेरा ये साइड पीस हो गया, middle piece, mid, middle piece में ये अंदर से मार्किंग करेंगे तो साइड पीस में ये बाहर से मार्किंग करेंगे। देख सकते हैं मिडिल पीस में अंदर की है तो ये, ये बाहर होगा, ये वो अंदर होगा, देखिए ये, ये अंदर से है तो ये बाहर हो गया, ये लाइन से अंदर है तो ये लाइन के ये बाहर हो गया अपोजिट साइड। उसी तरह लाइन का ये अंदर है तो ये लाइन का बाहर हो गया दोस्तों। तो मेरा यहाँ पे इस पर मार्किंग करके वन सिक्सटी सिक्स ये मेरा कट बैक है, इस प्रकार से one sixty six, one sixty six, one sixty six, one sixty six ये मेरा दोस्तों कट बैक हो गया है, देख पा रहे होंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आते हैं। अब तो मान लीजिए तो 90 डिग्री का कट बैक हो गया दोस्तों। अब जिस प्रकार से हम लोग क्या करेंगे कि वो 16 Center Line में और 24 Center Line में दोस्तों बनाने वाले हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा दिखा रहे हैं ऊपर करके। अब यहाँ देख, देख सकते हैं ये मेरा 16 सेंटर में Center Line में निकाल के दिखाए हैं दोस्तों। तो ये मेरा फर्स्ट कट बैक यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे 90 डिग्री का फर्स्ट कट बैक आया है। जो कट बैक आया वो 90 डिग्री का 166 आया है। तो दोस्तों 16 सेंटर बनाएंगे तो यहाँ पे मेरा एक तो जो डिग्री रहेगा वो 90 डिग्री रहेगा, दूसरा 67.5 डिग्री आएगा और तीसरा 45 डिग्री आएगा और चौथा 22.5 डिग्री आएगा, साढ़े बाईस डिग्री आएगा दोस्तों। अब ये कैसे आया दोस्तों, तो देख सकते हैं 90 भागा 4 करेंगे तो साढ़े बाईस डिग्री आएगा, तो साढ़े बाईस डिग्री और साढ़े बाईस डिग्री प्लस करेंगे तो 45 डिग्री हो जाएगा। फिर 45 डिग्री फिर साढ़े बाईस डिग्री प्लस करेंगे तो 67.5 आएगा, फिर इसमें 22 डिग्री प्लस करेंगे तो 90 डिग्री आ जाएगा दोस्तों। जैसे देख सकते हैं इस प्रकार से हमारा pipe है, ये pipe का देख सकते हैं मैं गोलाई मार के रखा हूँ आप लोगों को समझाने के लिए दोस्तों। ये pipe हो गया और यहाँ पे Center Line देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, देख सकते हैं ये 16 Center Line हमने मार के रखा है दोस्तों समझाने के लिए। एक मेरा 90 डिग्री का आ जाएगा लाइन, दूसरा 67.5, तीसरा 45 डिग्री और चौथा साढ़े बाईस डिग्री और ये जीरो हो जाएगा। सेम इसी तरह साढ़े बाईस डिग्री पैंतालीस degree, sixty seven point five degree, ninety degree, sixty seven point five degree, forty five degree, साढ़े बाईस डिग्री, जीरो डिग्री आ जाएगा। इसी तरह दोस्तों हम लोग ये हो डिग्री आएगा दोस्तों, देख सकते हैं। अब दोस्तों हमको कट बैक निकालना है, जैसे मेरा तो 90 डिग्री का कट बैक हो गया दोस्तों 166, यहाँ पे सेकेंड कट बैक आप देख सकते हैं one sixty six into zero point nine two three eight. दोस्तों कितना आदमी बोलते हैं कि ये किधर से आया zero point nine two three eight, ये दोस्तों साइन sixty seven point five degree का मान है, जैसे आप लोगों को दिखा भी देते हैं दोस्तों। ये कैलकुलेटर हो गया, इस तरह कैलकुलेटर लीजिएगा और यहाँ पे दबाइए, जैसे साइन हो गया, साइन दबा दीजिएगा और यहाँ ब्रैकेट लगा दीजिएगा और कितना डिग्री आया था तो सेवन, यहाँ पे sixty seven point five, sixty six seven point five bracket close और यहाँ बराबर कर देंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मेरा zero point nine two three आ गया दोस्तों। इसी प्रकार हम देख सकते हैं यहाँ पे साइन 45 डिग्री का मान इंक्लूड करेंगे तो कैसे करेंगे दोस्तों, मैं निकाल के आप लोगों को बतला दिया हूँ दोस्तों। यहाँ पे क्या करेंगे, साइन दबा देंगे, ब्रैकेट लगा देंगे, 45 लिख देंगे और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं zero point seven zero seven आ गया दोस्तों। आप लोगों को समझ में आ गया होगा दोस्तों। इसी प्रकार से यहाँ पे हम निकाल निकाल के यहाँ पे लिखे हुए हैं दोस्तों। यहाँ पे zero point three eight two eight two six ये साढ़े बाईस डिग्री का साइन फोर साढ़े बाईस डिग्री का मान है दोस्तों। इसमें जो कट बैक आएगा one sixty six ninety degree, उसमें यहाँ से हम गुना कर देंगे तो मेरा वन फिफ्टी थ्री मेरा सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव का सेकेंड कट बैक आ गया। Third cut back one sixty six into zero point seven zero seven गुना करेंगे तो एक सौ सत्रह आ गया सेकेंड थर्ड कट बैक। और फोर्थ कट बैक के लिए one sixty six into zero point three eight two six into गुना कर देंगे दोस्तों तो sixty three three sixty three point five one ये मेरा साढ़े बाईस डिग्री का आ जाएगा चौथा कट बैक दोस्तों। तो इसी प्रकार हम कट बैक निकाल लेंगे, जैसे Center Line और मार देंगे दोस्तों। अब इसी तरह हम लोग क्या करेंगे, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम लोग ये मेरा 24 Center Line के लिए, तो ये कैसे निकालेंगे दोस्तों, तो हमको तो मालूम है कि फर्स्ट कट बैक 90 डिग्री के लिए आपको देखे हैं 166 आया है, तो इसको क्या करेंगे, फर्स्ट कट बैक ये 90 हो गया, 90 डिग्री के लिए 166 दोस्तों, और सेकेंड कट बैक के लिए 166 six into zero point nine six five दोस्तों। ये भी आप लोग क्वेश्चन कीजिएगा किधर से आया, तो दोस्तों सेम यहाँ फोर्टी सेवेंटी फाइव डिग्री का साइन मान है, ये सब माइन सेवेंटी फाइव डिग्री का, सिक्सटी डिग्री का, forty five degree, thirty degree, ये पंद्रह डिग्री है दोस्तों। हम निकाल के यहाँ पे लिख दिए दोस्तों। साइन सेवेंटी डिग्री की फाइव, सेवेंटी फाइव डिग्री का मान है दोस्तों। तो यहाँ पे one sixty six into zero point nine six five गुना करेंगे तो वन सिक्सटी आ जाएगा। आंसर हो गया सेकेंड कटबैक और थर्ड कटबैक के लिए सेम है, one sixty six into zero point eight double six गुना कर देंगे दोस्तों तो वन फोर्टी फोर आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री के लिए आ जाएगा दोस्तों। और आपको फोर कट बैक के लिए वन सिक्सटी सिक्स देख सकते हैं, फोर कट बैक के लिए one sixty six into zero point seven zero seven आ जाएगा। तो इसको गुना कर देंगे तो वन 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 सेवन एक सौ सत्रह फोर्टी फाइव डिग्री का आ गया। और पांचवा कट बैक देख सकते हैं दोस्तों, पांचवा cut back one sixty six into zero point five कर देंगे तो एटी थ्री ये थर्टी डिग्री के लिए आ जाएगा दोस्तों। और छठा सिक्स कट बैक के लिए one sixty six into zero point two five eight इसको गुना करेंगे दोस्तों तो फोर्टी थ्री पंद्रह डिग्री के लिए आ गया दोस्तों। देख सकते हैं। अब इसको अब निकाल के भी आप लोगों को दिखा देते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे साइन साइन सेवेंटी फाइव डिग्री का मान इतना आएगा कि नहीं आपको दिखा देते हैं दोस्तों। तो यहाँ साइन दबा देंगे और ब्रैकेट लगा देंगे और सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव लिख देंगे यहाँ पे और ब्रैकेट क्लोज। तो देख सकते हैं यहाँ बराबर करेंगे तो देख सकते हैं zero point nine six five आ गया। तो यहाँ पे लिखे हैं zero point nine six five दोस्तों। इसी तरह हम क्या करेंगे, साइन ब्रैकेट और यहाँ साठ डिग्री है, आप लोगों को आप लोगों को समझाने के लिए बतला रहे हैं दोस्तों, ऐसे निकाल के मैं लिखा हूँ। तो यहाँ पे साइन सिक्सटी डिग्री यहाँ दबा देंगे, सिक्स जीरो ब्रैकेट क्लोज यहाँ पे बराबर कर देंगे। तो देख सकते हैं zero point eight double six, तो यहाँ पे zero point eight double six लिखे हुए हैं दोस्तों। दोस्तों इसी प्रकार आप लोग miter का कितना भी बड़ा डाया हो, जैसे देख सकते हैं मेरा इक्कीस सौ डाया का वो मेरे दोस्त ने पूछा था, इसलिए उनको मैं सेम मतलब कि क्वेश्चन आप लोगों को भी सोचे कि आप लोगों के बीच भी शेयर कर दे दोस्तों। इक्कीस सौ डाया का है, 90 डिग्री है और 16 Center Line में भी दोस्तों ये लिखे भी हैं और दिखाए हैं कटबैक एक एक निकाल के एक एक डिग्री का। और आपको चौबीस डिग्री, चौबीस कटबैक Center Line में भी दोस्तों देख सकते हैं चौबीस ट्वेंटी फोर Center Line में का भी ये निकाल के एक एक का कटबैक भी निकाल के दिखाए हैं। जैसे दोस्तों 90 डिग्री का हो गया one sixty six, seventy five degree का हो गया वन सिक्सटी, सिक्सटी डिग्री का हो गया वन फोर्टी फोर और फोर्टी फाइव डिग्री का हो वन वन सेवन एक सौ सत्रह और थर्टी डिग्री का देख सकते हैं दोस्तों एटी थ्री हो गया और फोर्टी पंद्रह डिग्री का हो गया फोर्टी थ्री देखते हैं तो दोस्तों। इसी प्रकार आप लोग निकाल के और मार्किंग इस प्रकार से कर लीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट video में मैं देखेंगे आपको लोगों के लिए मतलब कि और आपको लोगों को मार्किंग करके किस प्रकार मार्किंग किया जाता है वो आपको video मैं लाने की कोशिश करेंगे दोस्तों। हमारा video आप लोगों का अच्छा लगा होगा दोस्तों तो मेरे चैनल को like and share and subscribe कीजिए। Thank you दोस्तों।